नवस्कार में उश्वानी बिहारी निउस में आपका स्वागत है खबरों की और बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर बिहार सिपाही भरती वेबसाइट का पता बदला नई वेबसाइट पर मिलेगा भरती जानकारी सिपाही भरती जानकारी अब इस लिंक पर नवादा में रोजगार कैंप का आयोजन आई टी आई पास युवाओं के लिए नौकरी 60 पदों के लिए भरती अवसर दर्भंगा एरपोट को मिले अंतरास्ट्रे मंजूरी रनवे लंबाई बढ़ाने का प्रस्ताव स्विक्रित 90 एकड़ भूमी की हो गयावा सकता वेंटिलेटर पर नहीं है शारदा सिंधा लेकिन तवित में नहीं है सुधार मल्टिपल माईलोमा से है पिडित गैरी कस्टर्ण ने पाकस्तान कोचपद छोड़ा टीम चैन विवादो से कस्टर्ण निराश गुजरा टाइटन्स के मेंटर के रूप में कर रहे काम अब शली पढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की और विस्तार से केंद्री च्वेन परशद सिपाही भरती बिहार की आधिकारिक विबसाइट का पता बदल गया है अब सभी जानकारी जैसे विग्यापन और भरती नई विबसाइट esbc.bihar.gov.in पर मिलेगी पहले विबसाइट का पता csbc.bih.nic.in था पुलिस मुख्याले द्वारा जारी सूचना के रुसार बिहार पुलिस कांस्टेवल रिजल्ट भी जल्द घोशित होने की उमीद है और उमिद्वार इसे नई विबसाइट पर देख सकेंगे केंद्री चुयन परसथ बिहार सरकार के अधीन एक संगठान है जो ग्रूप D सिविल सेवकों की भरती करता है इस बोट का नेत्री तो पुलिस महानिदेश्यों करते हैं और इसका मुख्याले पटना में है दर्भंगा हवाई अड़ा को अंतरास्ट्री एरपोर्ट बनाने के मंजूरी मिल गई है जद्यू के रास्ट्री कारिकारी अध्यक्ष संजे कुमार जाने बताया कि एरपोर्ट अथौरिटी ओफ इंडिया ने इस प्रस्ताव को स्विकार कर लिया है जिसमें रनवी की लं रननितिक महत्व रखता है जिससे उतर बिहार के लोगों के लिए विदेश्वी यात्रा आसान होगी और शेत्र में वेपार और निवेश को बढ़ावा मिलेगा धन्तेरस पर ओचो मुबाइल बाजार में इस बार गाडियों की चपरदस्त मांग देखी जा रहे है जुसमें दस हजार से अधिक गाड़ी अभिकने की उमीद है ग्राकों की सुविधा के लिए देर रात तक डिलिविर की विवस्था की जा रहे है संगनार अटिंगा और ब्रेजा जैसे उजले रंग की गाडियों की मांग बढ़ी है स्कूर्टी और वाई की भी भारी मांग है खासकर अपाची और जुपिटर की इलेक्ट्रिक गाडियों जैसे हीरो की विड़ा वी की भी बढ़ती लोग प्रियता है ओटोमोबाइल बाजार में इस बार ब्रेजा जानकारी दी है कि उनकी हालत इस्थिर है और वे डॉक्टरों की निगरानी में है शारदा 2018 से मल्टिपल मायलोमा से पेडित है उनके बेटे अंशुमान ने इस पस्ट किया है कि वो वेंटिलेटर पर नहीं है और समान ये ऑक्सिजन पर हैं अंशुमान ने कहा कि के स्थिति गंभीर है लेकिन उमीद है कि वो जल्द उबर जाएंगी उन्होंने लोगों से दुआएं देने की अपील की है यह कहते हुए कि उनकी बीमारी पर काबू पाने के लिए यह मत पूर्ण है बिहार के नवादा जुले में 29 अक्चुबर दोज़ जॉबस को विश्यस रोजगार कैंप का आउजविन किया जाएगा जो जिला न्यूजनाल सह मौडल केरियर सेंटर द्वारा आउजवित है यह कैंप सरकारी आई टी आई परिसर में होगा और इसमें राजस्थान की ब शामिल हो मिदवारों को आई टी आई या समकक्ष योग गिता के साथ साथ पहश्वान पत्र सैक्षिन प्रमान पत्र और पासपोट आकार की फोटो लानी के आवशकता होगी या कैंप जिली के युवाओ के लिए रोजगार का महत्पूर्ण अबसर प्रतान करेगा बिहार की राजधानी पत्ना में राम कृष्णा नगर पुलीस ने एक फरजी दारोगा अर्विन कुमार पासवान उर्फ बिपूल पासवान को गिरफतार किया है वह खुद को एज़ी कारयाले में तैनात बता कर अस्थानी दुकानदारों से उगाही कर रहा था पिछली छो महिने से वह एक किराय के मकान में रह रहा था और वर्दी पहन कर लोगों में खौफ पैदा करता था अस्थानी लोगों की शिकायत पर पुलीस ने उसे पकड़ा जब वह पुछताश के लिए थानिल लाय ज़ा रहा था उसके पास वर्दी पढ़ने प्लेट भी नहीं मिली पुलीस मामले की ज़ाज कर रही है और अन्य संभावित शिकारियों की खोज जारी है दिवाली और छट पर भिहार रहने वाले यात्रियों के लिए कछिनायां बढ़ सकते हैं सबी ट्रेनों में सीटेप फुल है और एलाइन्स ने किराय को पांच गुना बढ़ा दिया है उदारन के लिए 31 ओक्टूबर को दिली से पटना का किराया 23,870 रुपे है पटना एरपोर्ट पर इंडिगो 6 और 20 जेट ने 10 नई फ्लाइट बढ़ाई है लेकिन किराय में कोई कमी नहीं आई है पटना एरपोर्ट का नया चर्मिनल नए साल तक तैयार होने के उमीद है जिसे यादरी सुधाएं बहतर होंगी फैंसी और स्ट्राइलिश नंबर प्लेट लगाने का चलन बढ़ता जा रहा है जिसे हाल ही में रास्थानी पटना में 109 वाहन पकड़े गए इन वाहनों के नंबरों में छेट चार की गई थी जैसे 8500 को बॉस और 4141 को पापा लिखा गया पहली बार फैंसी नंबर प्लेट रखने पर 25 रुपे का जुर्माना होता है जबकि पुनरा विर्ती पर वाहन जब्त किया जा सकता है तीसरी बार पकड़े जाने पर रेजिस्ट्रेशन समाप्त करने का प्रापधान है परिवहन विभाग ने हाई सेक्योर्टी रेजिस्ट्रेशन प्लेट लगाना अनिवारे किया है पुलीस उन वाहनों के मालिकों पर नजबर रख रही है जिनके नंबर और परस्टों हैं या जिन हैं अपनी पसंद के अंसार रंगीन या सजाया गया है छेट-छाड की गई है दर्भंगा जुले में महिला परिवेक्षिका के 48 रिक्त पदों पर नबंध के आधार पर भरती प्रिक्रिया शुरू हो गई है या अवसर आंगनवारी सेविकाओं के लिए है जिन्हें निउन्तम 10 वर्षों की सेवा के आधार पर पदोननती मिलेगी अधिक्तम उम्र सीमा 45 वर्ष है और आवेदन 4 नबंध मर्दक आउनलाइन और आफलाइन दोनों माध्यमों से स्विकार किया जाएगा हालांकि दिव्यांग से विकाओं के लिए कोई आरक्षन नहीं दिया गया बकसर जुले में गंगा पर तीन लेन का नया पूल निर्मान जल शुरू होगा जो पुरवांचल एक्सप्रेस वे को बकसर पटना एनेश 922 से जोड़ेगा हालांकि प्रस्तावित एलाइनमेंच के कारण स्थानी प्रशासन चिंतित है क्योंकि यह घनी आबादी वालक श्वेतर से होकर गुजरेगा जिससे बकसर गुलंबर के पास जाम की समस्य और बढ़ सकती है सदरेस्डियों ने डियम से सडक और पूल निर्मान एजनसियों को एलिवेटेड रोड बनाने का सुझाओ दिया है पूल बिहार और उत्तर प्रदिश को जोड़ेगा जिससे आवा गमन सुगम होगा दिवाली के तिवार से पहले शुराब की तसकरी भी तेज़ी आ गई है अर्या पूलिस ने नर्पत गंज उथाना शेत्र में एक ट्रक से भारी मात्रा में शुराब जब्त की है और एक तसकर को किरफतार किया है पूलिस अधिक्षक अमितर अंज ने बताया कि गुप्त सूशना के आधार पर ने शुफिप्टी सेवन पर वाहन चेकिंग की गई जिसमें एक ट्रक से 750 एमिल की 42 सो और 375 एमिल की 6672 बोतले वरावद हुई यानि कुल 5752 लीटर अंग्रेजी शुराब या शुराब मेडिकल ऑक्सिजन प्लांट में छिपा कर लाए गई थी जिसे दिवाली पर बेचर जाना था पुलिस ने तसकरों के खिलाब सक्त करवाई की है और मामला दर्ज किया गया है बिहार में भागलपूर के सुल्तानगज अगुवानी घाज पूल के ठाने से नेशनल ग्रीन च्यूबनल चिंती थे और इस मामले में केस दर्ज किया गया है इंजीटी ने साथ एजेंसी ओजेसर बिहार, स्टेट पॉलिशन कंट्रोल, बोज और भारत सरकार की मिनिस्ट्री ओफ जल शक्ती को पार्टी बनाया गया है चार जून को हुए इस हादसे से विकरम शिला गंगा डॉल्फीन अभ्यारन को नुकसान पहुंचने का दावा किया गया है इंजीनियर हेमंद कुमार्ण बताया कि मलवे से जल्चर पारिस्थितिक तंत्र प्रभावित हो सकता है आगामी सुनवाई 6 जनवरी 2025 को कॉलकता में होगी जहां सब भी अजन्सियों के प्रतिनेधी पेश होंगे सांसत पपू यादव को लॉरेंस विश्नोई गैंग से जान से मारने की धमकी मिली है सांसत ने ग्रिह मंत्री अमिच्छा से भी बात की है और सुरक्षा को लेकर सरकार से गमभीरता की अपील की है पपू यादव को लगातार धंकिया मिल रही है जिससे उनकी सुरक्षा को लेकर चिंता बढ़ गई है बकसर जिली के धनसोई बाजार में राश्ट्री लोग मोचा का सदसेता महापर वायोजित हुआ है जिसमें राश्ट्री अधक्ष उपेंद्र कुश्वाहा ने आक कार्यकरताओं को संबोधित किया उन्होंने कारकार्टर सीट के लोग सबाचुनाव परिनाम को साजुष का परिनाम बताया लेकिन कहा कि वह सांसत बनने से नहीं रुके कुश्वाहा ने आरोपो का जवाब देते हुए कहा कि उन्होंने रास्ता बदला है लेकिन मंचिल नहीं इस मौके पर जीवी का दीदियों ने अपने समस्याएं साजा की और कुश्वाहा को चान्दी का मुकुट एवं अंग वस्त्र से सम्मानित किया कारिकरम में कई अन्य नेता भी उपस्ति थे पाकिस्तान के केट में लगातार बदलाओ के बाब जो टीम की किसमत नहीं बदल रही हाली में वाइट बॉल कप्तान बावर आजम को हटा कर मुहमद रिजवान को नया कप्तान बनाया गया इसी बीच कोच गैरी कस्टरन ने सिर्फ चा महिने में पच से इस्तिफा दे दिया ह है रिपोर्ट के अनुसार कस्टरन PCV के साथ मत भेदो और चैन में समित अधिकारों के काल निराश थे उनकी नित्री तुमें भारत ने दोचरे 11 में विश्व कब जीता था लेकिन पाकिस्तान के साथ टी 20 विश्व कब दोचर 24 में टीम का प्रदोशन अच्छा नहीं रहा कस्टरन अब IPL में गुजराय टाइटन्स के मेंटर के रूप में काम कर रहे हैं के लिए बस इतना ही धन्यवाई